आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आज हम आपके लिए इस वीडियो में जाटका और भाटका दो दोस्तों की बड़ी पुरानी और रोचक कहानी लेकर आए हैं। कैसे दो दोस्त नगर बसेरा करते हैं, नगर बसेरा का क्या अर्थ होता है, क्यों नगर बसेरा करना चाहिए, तो उसी से जुड़ी हुई एक कहानी आज मैं आपको इस वीडियो में सुनाने वाली हूँ। लेकिन दोस्तों, अगर आपने मेरा YouTube channel Bhakti Khabar subscribe नहीं किया है तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अब मैं आपको इसकी कहानी सुनाती हूँ। दोस्तों, एक समय की बात है, एक गांव में एक जाटका और एक भाटका दो दोस्त रहते थे। जाटका एक बार अपने ससुराल जा रहा था और भाटका अपनी बहन को लेने बहन के घर जा रहा था। रास्ते में दोनों कुएं की पाल पर बैठे। जाटका बोला, आ भाटका हम नगर बसेरा करें। भाटका बोला कि मैं तो मेरी बहन को लेने जा रहा हूँ, तू ही नगर बसेरा कर, मुझे तो जाते ही मेरी बहन लाड़ चाव कर के बढ़िया से बढ़िया खाना खिलाएगी। तू ससुराल जा रहा है, वहाँ शर्म के कारण तुझे कुछ नहीं खाने पीने को मिलेगा। वे लोग ज़्यादा ज़्यादा तैयारियां करने के चक्कर में खाना देर से खिलाएंगे, सो ये शगुन तू ही मना ले। जाटका कुएं की पाल पर बैठकर पानी का लोटा और चावल के दो दाने हाथ में लेकर नगर बसेरा करने लगा। जाटका कहने लगा, मीठा मीठा घास बेखुंडा का बास, नगर बसेरा सब करे सारे धोवे पाँव, ताती रोटी लापसी देसी मेरी माए, माँ न देवे मौसी देवे द्वारका रा नाथ। भाटका तो अपनी बहन के लिए चल दिया और नगर बसेरा करके जाटका अपने ससुराल को चल दिया। भाटका बहन के यहाँ पहुँचा तो जाते ही बहन के यहाँ आग लग गई। आग बुझाने को पानी लाते लाते उसका सिर गंजा हो गया। खातिर मनवार की तो बात छोड़ो, रोटी पानी चाय कुछ भी नहीं मिला। भूख प्यास से बुरा हाल हो गया। उधर जाटका ससुराल पहुंचा तो उन लोगों ने उसकी खूब मान मनवार की और प्यार से जिमाया। शाम को दोनों जने फिर कुएं की पाल पर मिले।
जाटका ने पूछा, भाटका क्या खबर है? भाटका ने कहा, मेरे तो वहां जाते ही बहन के घर में आग लग गई। पानी ला लाकर आग बुझाते बुझाते मेरे तो सिर गंजा हो गया और कुछ खाने को भी नहीं मिला, चाय तक नसीब न हुई। जाटका ने कहा, मैंने तो तुझे पहले ही कहा था कि नगर बसेरा कर ले। अगर नगर बसेरा कर लेता तो जाते ही मीठे मीठे घास खाने को मिलते। भाटका ने कहा, अगर तेरे नगर बसेरे में इतना गुण है तो आ अभी नगर बसेरा कर लेते हैं। दोनों जनों ने हाथ में पानी का लोटा और चावल के दाने लेकर नगर बसेरा किया और भाटका फिर अपनी बहन के घर चला गया। बहन की पड़ोसन ने कहा, तेरा भाई भूखा प्यासा है, तेरे यहाँ आग लग गई है और सब जल गया है, तो मेरे पास से उधार ले ले। बहन पड़ोसन से सब सामान लाई और भाई को जिमाया और विदा किया। बहन ने कहा, भाई यहाँ आग लगने के कारण मैं तुम्हारे साथ नहीं चलूँगी, फिर कभी आऊँगी, अभी तो तुम जाओ। उधर जाटका अपनी पत्नी को विदा करवा कर ले आया और कुएं की पाल पर दोनों जने फिर मिले। जाटका ने भाटका से कहा, आ भाटका नगर बसेरा करें। भाटका ने कहा, तू ही कर, तेरे तो मासी है घर में, माँ तो नहीं, पता नहीं रोटी बनाकर रखी होगी कि नहीं। मेरे तो माँ है जो मेरे लिए चूरमा दाल बाटी बनाकर मेरी राह बैठी होगी। मेरे पहुँचते ही थाली परोस देगी, कहेगी आ बेटा जीम ले और मैं गरम गरम खाना खाऊंगा। जाट ने नगर बसेरा कर लिया। घर पहुंचते ही मासी ने जाटका और उसकी बहू को बहुत प्यार किया और लापसी चावल पूड़ी सब्जी गरम गरम परोस दी। उधर भाटका घर पहुंचा तो उसकी भैंस खो गई। सो जाते ही उसकी माँ ने उसे ढूंढने भेज दिया। चूरमा दाल बाटी तो दूर की रही, रोटी भी नहीं मिली। सारे दिन मारा मारा इधर उधर फिरता रहा पर भैंस नहीं मिली। तभी राह में जाटका मिला। उसने पूछा, क्या बात है भाई भाटका, उदास और परेशान दिखते हो? भाटका ने कहा, भाई जाटका घर पहुंचते ही पता चला कि भैंस खो गई है। उन्हीं पैरों वापस निकल आया। तब से भैंस ढूंढ रहा हूँ, न रोटी खाई न पानी पिया। जाटका ने कहा, मैंने तुझे पहले ही कहा था कि नगर बसेरा कर ले, पर तेरी समझ में नहीं आई। भाटका ने कहा, चल अभी चलकर नगर बसेरा कर लेते हैं। यदि अभी मेरी भैंस मिल गई तो मैं हमेशा पीहर, ससुराल, बहन या और कहीं भी आते जाते और नगर बसेरा करूँगा। दोनों ने चावल के दाने हाथ में लेकर जल के लोटे से नगर बसेरा कर लिया। लौटते समय राह में ही उसको भैंस मिल गई। घर जाते ही माँ ने गरम गरम खीर खांड का भोजन कराया। सबको पीहर व ससुराल आते जाते समय नगर बसेरा करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी दो दोस्तों की नगर बसेरा की कहानी। कहीं भी आते जाते समय हमें बीच में ठहराव देना चाहिए, जिससे हम कहीं पर भी जाएं वहाँ हमें सब अच्छा ही अच्छा मिले। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये वीडियो, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए तथा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और हाँ दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।